हेलो, नमस्कार दोस्तों। आजकल काफ़ी चर्चा में चल रहा है Israel और पैलेस्टीन का इशू। तो आखिर क्या है ये इशू, इसके बारे में हम जानेंगे बैकग्राउंड में। और देखो इसमें काफ़ी सारे एंगल हैं, एक एक एंगल को हम कवर करेंगे आज यहाँ पे डिटेल से कि Israel कंट्री बना कब था और इसमें अभी रिसेंटली जो इशूज हैं वो स्टार्ट क्यों हुए हैं, इससे पहले क्या इशूज थे, यानी जो कंप्लीट बैकग्राउंड है उसके साथ हम एक एक चीज़ों को कवर करने वाले हैं। तो आज की जो डिस्कशन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है, आकर्षक होने वाली है। तो आपको बता दूं कि गाइज आप लोग हैं वो मेरे से कनेक्ट हो सकते हो यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन वगैरह के लिए। जो अपना टेलीग्राम चैनल है वेलकम यूपीएससी, वहाँ से, इसके साथ फेसबुक वगैरह पर भी मैं अवेलेबल हूँ। तो वहाँ पर आपको कोई डाउट हो, कुछ क्यूरीज वगैरह हो तो आप बेसिकली मेरे से पूछ सकते हो। और इसके अलावा जो बाकी मेरी और क्लासेज हैं, फ्री क्लासेज हैं, वो गाइज आप इंजॉय कर सकते हो। जैसे इन्वायरमेंट हुआ, साइंस एंड टेक हुआ, आर्ट एंड कल्चर हुआ, मॉडर्न हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी की, ये क्लासेज आप लोगों को जो लिंक डिटेल है वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। ठीक है, तो अभी हम पहले देखेंगे कि आखिर Israel और पैलेस्टीन की कहानी है शुरू वो कहाँ से होती है, क्योंकि एक एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ऐसे में हम उनको डिटेल से कवर करेंगे। तो गाइस पहले से अभी देखो काफ़ी न्यूज़ में आपने देखा होगा, डेली न्यूज़ आती रहती हैं कि Israel और पैलेस्टीन में काफ़ी सारे क्राइसिस चल रहे हैं, काफ़ी बम धमाके चल रहे हैं। तो ये एक एक एंगल क्या है, हम इनको बहुत बेसिक से कवर है वो करने वाले हैं। आजकल आपने मीडिया में ऐसी इमेज है, पिक्चर्स हैं वो देखी होंगी, इसके साथ ये वाली इमेज है जो कि आपको मतलब काफ़ी न्यूज़ में देखने को मिल रही है, तो इनको हम कवर है वो करने वाले हैं। तो देखिए इसकी जो बैकग्राउंड है पहले वहां पर चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई Israel का इश्यू है क्या, कहाँ से क्या बना था। तो गाइज ये जो इश्यू है ये आपका बहुत ही पहले से स्टार्ट होता है। अगर आपको बताऊं तो ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम से आप बोल सकते हो। कैसे, देखो थोड़ा सा एक अपन देख लेते हैं। देखिए बात है कुछ ऐसी कि जो Israel कंट्री है आज, जो आप Israel देखते हो, वहां पर पहले एक पैलेस्टीन नाम की कंट्री हुआ करती थी वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम में हम बात करें या इससे पहले। और गाइस इससे पहले की अगर हम बात करें तो वहां पे एक ओटोमन एम्पायर था। ये नहीं आपको बताऊं, जैसे थोड़ा सा मैप में लेके एक सेकंड खाली जगह चल लेते हैं। जस्ट इमेजिन करो कि जैसे ये है आपका Israel का मैप, ठीक है, और इसके इधर जो बाकी और कंट्रीज हैं, लेबनान वगैरह है, इधर सीरिया वगैरह है, इधर जॉर्डन वगैरह है, ये जो बाकी हिस्सा है, इवन जो यूरोप का टर्की वाला हिस्सा है, यहाँ पर उस टाइम पे एक एम्पायर हुआ करता था जिसका नाम था ओटोमन एम्पायर। आपने नाम सुना होगा हिस्ट्री में ओटोमन एम्पायर। तो बेसिकली ये जो सारा हिस्सा था जिसकी हम बात करें Israel वगैरह, ये सारा क्या था, ओटोमन एम्पायर का ही पार्ट था। लेकिन वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में आपको पता है कि ओटोमन एम्पायर क्या है, कई सारे टुकड़ों में टूट गया था। और बेसिकली ये जो Israel वाला हिस्सा था, यहाँ पर अगर हम बात करें तो ब्रिटेन की कॉलोनी बन गई थी, ये पार्ट क्या है ब्रिटेन के अंडर था। आप ऐसे इसको समझ सकते हो, यानी उस टाइम पे क्या है ब्रिटेन के अंडर ये सारा एरिया है वो चल रहा था। ओटोमन एम्पायर से क्या है आपका Israel वगैरह का बना हुआ है। अब आप देखो इसमें दो तीन तो एक तो सिटियां न्यूज में रहती हैं, तो उन सिटियों को भी हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी जो सिटी है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है फिलहाल, क्योंकि एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं मोस्टली। और अब देखो काफी हाईलाइट है तो और भी ज्यादा क्वेश्चंस बनने की पॉसिबिलिटी हो गई है। तो बैकग्राउंड मैंने क्या कहा कि ये जो हिस्सा था आपका Israel वाला, ये स्टार्टिंग में क्या था आपका ब्रिटेन के अंडर था। अब गाइस यहाँ पर एक जूज कम्युनिटी थी जिसका आपने नाम सुना होगा, जिन्हें यहूदी बोलते हैं हिंदी में। तो यहूदी या जो जूज कम्युनिटी थी, इसका देखो पूरे वर्ल्ड में क्या मतलब इनको जगह जगह से भगाया गया था। जैसे कि हिटलर है, उन्होंने क्या इसको गैस चैम्बर में मारा था इन लोगों को काफ़ी ज़्यादा। इवन रसिया से भी इनको बाहर पीटा गया था, मारा पीट के निकाला गया था, यूरोप से भी। यानी जो यहूदी जो कम्युनिटी थी वो क्या है उस टाइम में सबसे ज़्यादा उसको परेशान टॉर्चर किया गया था। जैसे आजकल रोहिंग्या कम्युनिटी का नाम सुना होगा आपने म्यांमार में, उसी तरीके से उस टाइम पर या वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम पर यहूदी कम्युनिटी या जू जो कम्युनिटी है इसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा टॉर्चर किया जा रहा था, इनके पास रहने की दिक्कत थी। तो गाइस ये जो यहूदी थे या जूस थे ना, इनके लिए इंपॉर्टेंट जगह थी आपकी जेरूसलम, जो कि Israel के अंदर ही एक पार्ट है, उसकी हम बात करेंगे सिटी है जेरूसलम, वहां की बात करने वाले हैं। तो ये क्या है अपने इस एरिया में आके रहना शुरू कर देते हैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ब्रिटेन ने क्या है इनको परमिशन दी थी और उसी की बदौलत क्या है ये लोग यहाँ यहाँ धीरे धीरे आना शुरू कर देते हैं। और क्या उसी के बाद क्या है धीरे धीरे ये जूज कम्युनिटी है ये क्या इस एरिया में बढ़ती जाती है। जैसे 1917 की बात करें तो क्या जो आज का Israel है, ये देखो आप यहाँ पे दिख रहा है ना, ये जो सारा डार्क कलर दिख रहा है आपको, ये सारा किसका था, पैलेस्टीन का। नहीं, Israel की जगह 1917 में बेसिकली आपकी पैलेस्टीन नाम की कंट्री हुआ करती थी, जब आपके जूज वगैरह यहाँ पे नहीं रहते थे। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे क्या यहाँ पर जूज आने लगे, तो धीरे धीरे आपको जूज की संख्या यहाँ पर बढ़ती दिखी धीरे धीरे। और गाइस अगर आज की हम बात करें तो आज का सिनेरियो काफी चेंज है वो हो गया है। और 1948 में क्या है आपका Israel नाम का एक नया देश है वो वहां पर बना था। अब गाइस काफी सारी कंट्रीज थी, इन्होंने नहीं माना था कि यहाँ पे Israel नाम की एक कंट्री है, क्योंकि उनको ये दिक्कत थी क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि यहाँ पर Israel नाम की कम्युनिटी बने, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर क्या था, पैलेस्टीन लोग रहा करते थे इस सारे हिस्से में। लेकिन जब 1948 में आपका Israel बना तो आप देख सकते हो कि काफी सारा हिस्सा यहाँ पर दिख रहा है, ये Israel ने क्या है कैप्चर है वो कवर है वो कर लिया है, और पैलेस्टीन क्या है एक थोड़े से हिस्से में बन के या बच के रह गया था। तो इससे काफी सारी दिक्कत यहाँ पर आने लग गई थी, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर दो तीन चीजें आपको थोड़ा सा मैप में बता दूं जो कि आपको थोड़ी याद रखनी है। ये देखो आपका जो Israel का मैप है एट प्रेजेंट में, इसमें ये जो वाला पार्ट है इसको बोलते हैं Gaza पट्टी, जिसका नाम आपने काफी सुना है। एक है ये है आपका वेस्ट बैंक, ठीक है। तो Gaza पट्टी और वेस्ट बैंक क्या है ये आपको आई थिंक क्लियर हो गए होंगे। अब जो वेस्ट बैंक है इसके इधर याद रखना जॉर्डन नाम की कंट्री का बॉर्डर टच है वो करता है, और इसके पास में यहाँ पर क्या आपका डेड सी नाम की भी एक देश है। ये डेड सी नाम का सॉरी क्या एक सागर है जो कि कई बार न्यूज वगैरह में आपको मैपिंग वगैरह में मिल जाता है। ये आपका वेस्ट बैंक और गाइस ये जो आपका Gaza पट्टी है, Gaza स्ट्रिप है, इन दोनों को मिला के पैलेस्टीन या फिलिस्तीन नाम की कंट्री से जानते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में जब आपका Israel बनाता है सारे समय तो वो मानता ही नहीं था कि पैलेस्टीन नाम की कंट्री है, क्योंकि उसको लगता था कि वो उसके अस्तित्व के लिए क्या है, खतरा है, इसलिए दोनों में कॉन्फ्लिक्ट मोस्टली होता रहता था। तो भी याद रखना कि ये सिनेरियो था। अब गए थोड़ा सा देखते हैं कि Israel है वो बना है तो क्या क्या लड़ाई हुई है, क्योंकि देखो जब 1948 में Israel नाम की कंट्री बनी है ना, तो जो अरब की जो कंट्रीज थी यानी Israel की जो पड़ोसी कंट्रीज थी वो सारी कंट्री Israel को रिकॉग्नाइज करी नहीं थी। वो कह रही थी नहीं भैया यहाँ पे तो पैलेस्टीन नाम का देश है, आप तो यहाँ पर आके जबरदस्ती रहे हो क्योंकि आप तो यहाँ के लोग हो ही नहीं। तो गाइस यहाँ पर Israel और अरेबियन कंट्रीज के बीच में कुछ लड़ाई होती है।
सबसे पहले गाइस लड़ाई होती है 1948 में, उसको बोलते हैं फर्स्ट अरब Israel वार। जो अरब की कंट्रीज हैं उन्होंने क्या Israel के साथ लड़ाई लड़ी। और गाइस इस लड़ाई में हुआ क्या बेसिकली कि काफी सारा नुकसान है वो Israel को भी देखने को मिला और अरब कंट्री को भी यहाँ पर नुकसान है वो देखने को मिला था। ठीक है, ये आपकी पहली लड़ाई होती है। इसके बाद में क्या दूसरी लड़ाई होती है Israel और अरब कंट्री के बीच में होती है 1967 में। लेकिन गाइस जो 1967 में जो लड़ाई होती है इसमें Israel ने काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया बाकी कंट्रीज को। ये छह दिन की एक लड़ाई थी, इसमें Israel ने क्या किया था, यहाँ पर जो ये सीरिया का एक पार्ट है गोलान हाइट्स, इसको क्या है अपने कैप्चर में कर लिया, यानी गोलान हाइट्स को क्या है अपने कब्जे में छीन लिया। इवन हम बात करें तो यहाँ पर इजिप्ट का ये जो पार्ट है सीरियन पेनिनसुला, सिनाई पेनिनसुला के नाम से जाते हैं, सिनाई प्रायद्वीप, इसको कब्जे में ले लिया। यानी Israel ने क्या किया, अपने एरिया के अलावा बाकी एरिया था ना उसको भी हड़प लिया लड़ाई में, क्योंकि ये कंट्री के इसको बार बार परेशान है वो यहाँ पर कर रही थी। तो ये सारा सिनेरियो यहाँ पर आ गया। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। आगे गए जो आपका वेस्ट बैंक है ना, इसके अंदर देखो एक सिटी है जेरूसलम, इसके अंदर के कई सारे पार्ट बने हुए हैं। अब देखो जेरूसलम नाम की एक सिटी यहाँ पर आपको दिख रही होगी, इसके भी क्या है कई पार्ट हैं, ईस्ट जेरूसलम, वेस्ट जेरूसलम, ऐसे कई पार्टों में डिवाइड किया गया है। थोड़ा देखते हैं, जैसे ये हो गया आपका Israel, ये होगा आपका पूरा वेस्ट बैंक जो यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ, ये सारा क्या आपका वेस्ट बैंक है। वेस्ट बैंक में एक सिटी है जिसका नाम क्या है जेरूसलम या यरूशलेम, तो आपको दिख रहा है मार्क कर रहा हूँ ये वाली, इसको थोड़ा जूम करें तो ऐसे देख सकते हो। ठीक है, यानी जेरूसलम सिटी के भी क्या है दो पार्ट हैं, ईस्ट साइड वाला ईस्ट जेरूसलम, वेस्ट वाला वेस्ट जेरूसलम। तो इधर वेस्ट वाला जो पार्ट है इसको क्या है एक्चुअली Israel ने कैप्चर कर रखा था स्टार्टिंग में, और जो वेस्ट वाला पार्ट था ये क्या था जॉर्डन के पास था, याद रखना ये क्या है जॉर्डन की टेरिटरी में था स्टार्टिंग में। लेकिन 1967 में जब लड़ाई हुई थी ना Israel और जो अरेबियन कंट्रीज के बीच में, तो Israel ने पता क्या किया, वेस्ट पे तो ऑलरेडी कब्जा था ही Israel का, और ईस्टर्न वाले को भी क्या उसने कब्जे में ले लिया, यानी पूरा का पूरा जो यहाँ पर जेरूसलम सिटी थी इसको अपने कब्जे में ले लिया। ये चीज आपको याद रखनी है। अब गाइस जो जेरूसलम सिटी है इसको लेके ही सही बताऊं तो सारी की सारी लड़ाई है, यानी जो मेन फसाद की जगह बोल सकते हो सारी कंट्रीज के बीच में यहाँ पर, वो है जेरूसलम। क्यों? क्योंकि जेरूसलम जो सिटी है ना, यहाँ पर गाइस एक तो जूज कम्युनिटी, एक हम बात करें तो इस्लाम, और एक साथ हम बात करें तो क्रिश्चियन, ये तीनों धर्मों की क्या है रिलीजियस इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। नहीं तीनों धर्मों के क्या है धार्मिक आस्था है, और इसकी वजह से क्या है हर एक धर्म चाहता है कि भैया मेरा दबदबा यहाँ पर हो ताकि मेरी चले, सीधी सी बात है ये। लेकिन Israel किसी भी कंडीशन पे मानने को तैयार नहीं है, वो किसी को भी ये पार्ट नहीं देना चाहता। ये आपको थोड़ा सा सिनेरियो यहाँ पर याद है वो रखना है। अब देखो गाइस कुछ लड़ाइयाँ हुई हैं, कुछ और चीजें हैं जो आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 1947-48 में क्या हुआ था आपका अरब इजरायली वॉर हुआ था, और उसमें क्या Israel जीता था वैसे ओवरऑल। इसके बाद में 1967 में क्या होता है वापस से आपका सिक्स डे वॉर होता है, अरब Israel सेकंड वॉर, और उसमें क्या है Israel ने अपने अड़ोस पड़ोस के एरिया के एरिया को काफी सारा छीन लिया था। जैसे जॉर्डन से उसने क्या है वेस्ट बैंक वाला हिस्सा छीन लिया था, स्टार्टिंग में वेस्ट बैंक के किसके कब्जे में था, जॉर्डन कंट्री के, और उधर से सीरिया के में जो गुलान हाइट्स वाला हिस्सा था वो क्या है इधर हड़प लिया, और साथ में सिनाई पेनिनसुला वाला हिस्सा क्या है Israel ने ले लिया था। क्यों? क्योंकि Israel को एक कंट्री क्या परेशान कर रही थी, लड़ाई लड़ी थी, तो Israel ने क्या लड़ाई जीत ली, ठीक है। इसके बाद में गाइस एक लड़ाई और होती है, आगे हम बात करें, एक अकॉर्ड होता है सॉरी 1978 में, याद रखना है। इस अकॉर्ड का नाम है यहाँ पर Camp David Accord, Camp David Accord. ये कैंप डेविड अकॉर्ड क्या है गाइस? ये कैंप डेविड अकॉर्ड ये है बेसिकली कि Israel और सीरिया के बीच में, सॉरी Israel और याद रखना आपका इजिप्ट के बीच में हुआ था। कैंप डेविड अकॉर्ड है वो Israel और इजिप्ट के बीच में हुआ था, और इसमें ये बात हुई थी, Israel ने ये कहा सीरिया उसको इजिप्ट को कि देखो भैया आप अगर आपका एरिया वापस आते हो, क्योंकि इजिप्ट का कौन सा हिस्सा पास में था, सिनाई पेनिनसुला, तो सीरिया ने सॉरी <clears throat> जो हमारा इजिप्ट है उसने क्या कहा कि भाई आप हमें हमारा सिनाई पेनिनसुला दे दो, हम आपको एक कंट्री मानने को तैयार हैं। समझ में आ गया? यानी इजिप्ट और यहाँ पे इजिप्ट ने पहली बार इस चीज को ऑफिशियली माना कि भाई Israel नाम की एक कंट्री यहाँ पर है, और बदले में क्या है आपका वापस जो सिनाई पेनिनसुला वाला हिस्सा था वो इजिप्ट को दे दिया गया Israel के द्वारा। तो ये याद रखना है 1978 में Israel को रिकॉग्नाइज कर लिया था इजिप्ट में और उसको सिनाई पेनिनसुला वाला पार्ट वापस दे देगा कि लो भैया तुम रखो, ठीक है। इसके बाद में गाइस एक और आपको यहाँ पे याद रखनी है, Israel और किस किस के बीच में होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद में एक सबमिट भी आता है न्यूज में कई बार, 2000 में एक सबमिट हुआ था जिसका नाम है Camp David summit. Camp David summit है गाइस वो बेसिकली यूएसए के राष्ट्रपति ने करवाया था, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं रहा था। उसमें बेसिकली पीसफुल एरिया की बात की गई थी, लेकिन वो मामला सेट नहीं हुआ था। तो याद रखना कैंप डेविड अकॉर्ड है उसमें Israel को एक्सेप्ट किया था, Israel का माना था इजिप्ट ने कि भाई एक कंट्री है, नहीं पहले तो वो मान ही नहीं रहा था। इसके बाद में एक टू नेशन की थ्योरी और आती है, वो क्या होता था, two nation theory. Two nation theory guys, two nation theory का मतलब ये है, ये आपको मिलता है ओस्लो अकॉर्ड के नाम से। ओस्लो अकॉर्ड, ये ओस्लो अकॉर्ड्स क्या है, ये आया था गाइस आपका 1993 से 95 के बीच में आया था। इस ओस्लो अकॉर्ड में ये बात हुई थी, ये हुआ था आपका Israel और पैलेस्टीन के बीच में, Israel वर्सेस पैलेस्टीन या फिलिस्तीन में। इसमें यह बात की गई थी, Israel ने रिकॉग्नाइज किया था कि फिलिस्तीन नाम की एक कंट्री है, पैलेस्टीन नाम की एक कंट्री है, यानी Israel ने इस चीज को मान लिया था कि भैया पैलेस्टीन नाम की एक कंट्री है, और बदले में पैलेस्टीन ने भी Israel को रिकॉग्नाइज किया था कि भाई यहाँ पर क्या है ज्यूज की या यहूदियों की एक कंट्री है जिसका नाम क्या है Israel है, यानी यहाँ पर दोनों कंट्रियों ने एक दूसरे को माना। लेकिन गाइस Israel बाद में इस चीज को ऑफिशियली कभी नहीं मानता, यानी अकॉर्ड में ये चीज उसने मानी थी, लेकिन अब Israel कभी नहीं कहता कि फिलिस्तीन नाम की या पैलेस्टीन नाम की कंट्री है। लेकिन ये ओस्लो अकॉर्ड में उसने एक्सेप्ट किया था टू नेशन थ्योरी को कि भैया पैलेस्टीन नाम का भी एक देश है और प्लस में हमारा भी एक देश है। ये चीज आपको याद रखनी है ओस्लो अकॉर्ड में। दो अहम एग्रीमेंट है जो मैंने आपको बता दी, ठीक है।
आई थिंक इतना क्लियर हो गया होगा। तो ये तो गए जो बैकग्राउंड था आपको मैंने सारा बता दिया कि ऐसे ऐसे यहाँ पर सारा सिनेरियो चल रहा था। अब हम रिसेंटली की बात करें कि क्या इशूज हैं। देखो रिसेंटली जो सारा इशू मैंने आपको अभी थोड़ा समझा है यहाँ पर कि जो सारी लड़ाई हो रही है वो हो रही है आपकी किसकी, इस वेस्ट बैंक वाले पार्ट के अंदर जेरूसलम नाम की सिटी को लेके। अब गए जेरूसलम सिटी की बात करते हैं। देखो जेरूसलम जो सिटी है ना, इसमें मैंने क्या कहा, एक तो है इसका ईस्ट पार्ट और एक है इसका वेस्ट पार्ट। वेस्ट पार्ट पे तो ऑलरेडी कब्जा था और ईस्ट पार्ट पे क्या है, और कब्जा कर लिया था सॉरी Israel ने 1967 के वॉर में। यानी पूरा का पूरा वेस्ट बैंक के अंदर जो जेरूसलम वाला पार्ट है, यरूशलेम जो सिटी है, वो सारी की सारी किसके कब्जे में है एट प्रेजेंट में, Israel के कब्जे में है। अब गए जो ईस्ट जेरूसलम है ना, इसको एक्चुअली पैलेस्टीन अपनी कैपिटल बनाना चाहता है, ठीक है, लेकिन कब्जे में किसका याद रखना, अभी ये Israel के कब्जे में है। यानी जो आपका पैलेस्टीन है, फिलिस्तीन नाम का देश है, वो चाहता है कि भैया ईस्ट जो जेरूसलम है वो उनको दे दिया जाए और वो यहाँ पर अपनी कैपिटल बनाए। लेकिन यह है किसके हाथ में, यह भी है आपका जेरूसलम, यानी हम बात करें सारा का सारा Israel के कब्जे में यहाँ पर ये है। तो ये भी करंट सिनेरियो यहाँ पर चल रहा है। अब गाइस लड़ाई क्यों हुई स्टार्टिंग, वो बात करते हैं। अभी रिसेंटली क्या दिक्कत हुई, नहीं लड़ाई तो क्या पहले से चल रही है। अब एक वर्ड और आता है न्यूज में, होता है Hamas. Hamas क्या है? देखिए Hamas एक मिलिटेंट ग्रुप है। जैसे हमारे देश में आपने तालिबान, अलकायदा का नाम सुना है ना, उसी तरीके से क्या है Hamas एक मिलिटेंट ग्रुप है जो कि आपके Gaza पट्टी वाले एरिया से क्या है और अपने आप को कंट्रोल मॉनिटर है वो करता है, ठीक है। और एक गाइज आपको न्यूज पे अपने एक वर्ड मिलेगा Al Jazeera. Al Jazeera, Al Jazeera guys basically एक अरेबियन कंट्रीज का मिला के क्या है आपका एक चैनल है, नेटवर्क है, न्यूज़ चैनल, याद रखना। अल जजीरा एक न्यूज़ चैनल है जो कि बेसिकली कतर बेस्ड है, यानी कतर नाम की कंट्री है एक मिडिल ईस्ट में, उसके अंदर या उसके द्वारा मैंने इसको रेगुलेट किया जाता है। और अरेबियन जो कंट्रीज है उन सबने मिलकर अपना एक चैनल बना के, यानी सारी कंट्रीज में वैसे पार्टिसिपेट करती हैं, लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहाँ है मेन, वो याद रखना आपको कतर में। ये अल जजीरा क्या है काफ़ी सुर्खियों में भी रहता है क्योंकि ये क्या थोड़ा कॉन्ट्रावर्शियल रहता है India को लेकर कई सारे न्यूज़ में। तो अल जजीरा क्या है वहाँ का एक न्यूज़ चैनल है, ठीक है। और गाइस ये अभी Hamas के मैंने आपको बता दिया, ये आपका Gaza पट्टी से एक मिलिटेंट ग्रुप है जो कि यहाँ पर काम कर रहा है। और गाइस एक मिलिटेंट ग्रुप और है वहाँ पर, वो है वेस्ट बैंक में। वेस्ट बैंक में जो एक आतंकी संगठन है, मिलिटेंट ग्रुप है, उसका नाम है आपका जिहाद इस्लामिक या इस्लामिक जिहाद के नाम से एक मिलिटेंट ग्रुप वहां से ऑर्गेनाइज है वो किया जाता है। लेकिन जो इस्लामिक जिहाद है ना, वो तो क्या है Israel के खिलाफ इतनी लड़ाइयाँ नहीं लड़ता जितनी आपका ये Hamas है वो उनको टॉर्चर है, परेशान है वो करता है, ठीक है। और गाइस अभी देखो दिक्कत क्या हुई थी, आपको पता है कि कुछ टाइम पहले यानी जब ट्रंप साहब थे राष्ट्रपति, तो उन्होंने क्या है Israel की कैपिटल पहले तेल अवीव हुआ करती थी यहाँ पर इस कोस्ट एरिया पर, लेकिन बाद में Israel ने क्या है कैपिटल को कहा कि भैया जेरूसलम नाम की सारी की सारी सिटी क्या है उनकी कैपिटल है। तो अभी रिसेंटली क्या है कैपिटल को लेकर इश्यू हो गया था, क्यों? क्योंकि ईस्ट वाला जेरूसलम किसका पार्ट होना चाहिए, पैलेस्टीन का, लेकिन पैलेस्टीन के पास है ही नहीं है, तो वो कहते हैं अब ये हमें चाहिए, वो इस चीज़ के लिए एग्री नहीं हो रहे कि नहीं हम इसको नहीं देंगे, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर अभी रिसेंटली चल रही हैं। अब हम बात करेंगे अभी रिसेंटली लड़ाई क्यों हुई, नहीं खींचातान तो क्या है पहले से चली आ रही है लड़ाई की। अब बात करते हैं भैया आखिर लड़ाई की दिक्कत क्यों हुई, अभी क्यों जरूरत स्टार्ट हुई लड़ाई वापस, क्योंकि देखो इन कंट्रीज के बीच में लड़ाई क्या है चलती आ रही है, बहुत सारे इशूज मैंने आपको सारा समझा दिया है।
देखा इस लड़ाई का सबसे बड़ी हम बात करें तो रिसेंटली इश्यू हुआ था अभी कुछ टाइम पहले ही, जो जेरूसलम नाम की सिटी आपकी, या यरूशलेम, जेरूसलम नाम की सिटी है ना, वहां पर एक मस्जिद है जिसका नाम है यहाँ पे अल अक्सा मस्जिद। ये अल अक्सा मस्जिद है ना, ये मुस्लिमों के लिए तीसरा धार्मिक रिलीजियस प्लेस है उनका, ठीक है। जैसे मक्का मदीना के बाद में ना तीसरा धार्मिक प्लेस है वो उनकी मस्जिद है अल अक्सा मस्जिद। और गाइस हुआ क्या था, ये बेसिकली है कहाँ पे आपकी, ये वेस्ट बैंक के अंदर एक सिटी है जिसका नाम है ओल्ड सिटी, यानी वेस्ट बैंक के अंदर भी क्या है, जेरूसलम सिटी है, उसके अंदर वेस्ट बैंक है। देखो आपको दिखाता हूँ एक सेकंड, ये रहा, ये आपका जेरूसलम का सारा का सारा मैप है। ये वेस्ट जेरूसलम हो गया, ये हो गया ईस्ट जेरूसलम दिख रहा है। तो ईस्ट जेरूसलम है ना, इसके अंदर देखो ये ओल्ड सिटी है यहाँ पर, ये इस लोकेशन पर। और गाइस यहाँ पर ये आपकी मस्जिद है जो कि मैंने आपको अल अक्सा मस्जिद है। इसके आसपास क्या है, बैरिकेड लगा दिए थे। और आपको पता है अभी रमजान का महीना चल रहा था, तो इसलिए क्या है मामला गर्म हो गया, क्योंकि जो बैरिकेड्स लगाए वो किसने लगाए आपकी, ये लगाए Israel ने, तो इसलिए क्या है दिक्कत ज्यादा आने लग गई। अब गाइस एक चीज आपको बता दूं, बेसिकली देखा जाए तो ये जो आपकी <clears throat> ईस्ट जेरूसलम वाला जो हिस्सा है ना, ये अगर बताऊं तो इंटरनेशनल सिटी के तौर पे रिकॉग्नाइज किया गया है एट प्रेजेंट में। मेरा कहने का मतलब क्या है, इंटरनेशनल सिटी का मतलब क्या है, याद रखना जेरूसलम बेसिकली एट प्रेजेंट में ऑफिशियली है यूएन के द्वारा एक इंटरनेशनल सिटी है। क्यों? क्योंकि जेरूसलम की मैंने क्या कहा, इंपॉर्टेंस ज्यादा है। क्यों? इस्लाम के लिए भी इंपॉर्टेंस है, ज्यूज के लिए भी है, प्लस में क्रिश्चियन के लिए भी है। तो इसलिए यूएन ने कहा कि भैया इसको मैं एज ए इंटरनेशनल सिटी रखते हैं ताकि क्या दिक्कत ही नहीं है। लेकिन Israel कभी मानने को तैयार नहीं होगा, भैया हमारा पार्ट है, कौन सी इंटरनेशनल सिटी, हम हमारा पार्ट लेके रहेंगे, आप बड़े हैं इंटरनेशनल सिटी बनाने के लिए। तो ये सारे इशूज हैं यहाँ पर चलते रहते हैं। तो वैसे ये इंटरनेशनल सिटी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे सारी कंट्रीज के रूल अप्लीकेबल है, मतलब क्या एक न्यूट्रल कंट्री है, काइंड ऑफ हाई बोलते हो, न्यूट्रल एक सिटी के तौर पे, ठीक है। तो यहाँ पे ओल्ड सिटी में मैंने क्या कहा, एक आपकी अल अस्का मस्जिद एक पहाड़ी है वैसे, और उसके ऊपर ये मस्जिद है अल अस्का। और गाइस वहां पर ये सारा रायता बैरिकेड्स लगाने की वजह से क्या मामला कॉन्फ्लिक्ट में आ गया। और फिर Hamas ने क्या है Gaza पट्टी, Hamas क्या है Gaza पट्टी से काम चलता है, और उसने क्या है Israel पे ओवरटेक कर दिया। और उसके बाद में काउंटर में आपको पता ही है Israel का जो भी रिसेंटली चल ही रहा है। दूसरा क्या है, दूसरा गाइस मैंने आपको बताया कि एक यहाँ पर जो सिटी का गेट है, ठीक है, यहाँ पर एक सिटी है, इस जो आपकी ओल्ड सिटी है ना, इसका गेट है, उसका नाम है दमास्कस गेट। उस दमास्कस गेट पे भी बैरिकेड लगे थे, तो वो रायता यहाँ पर सारा फैली गया, मस्जिद के अंदर कॉन्फ्लिक्ट हो गया, बताई दिया। तीसरा गाइस यहाँ पे क्या कुछ फिर अफवाहें उड़ी, कुछ अफवाहें क्या उड़ी कि भैया जो ईस्ट जेरूसलम है ना, यहाँ पर बेसिकली फिलिस्तीन के लोग रहते हैं कुछ, तो वो दिख रहा है ना ये सारे है, ये फिलिस्तीन के लोग रहते हैं कुछ कुछ, जो ये आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। तो फिलिस्तीन के लोगों के बारे में अफवाह उड़ी कि फिलिस्तीनी जो लोग हैं ना, इनको Israel की सरकार है वो धक्के मार के घरों के बाहर निकाल रही है। तो क्या मामला और गर्म हो गया, यानी कि यहाँ तीन चार रीजन एक साथ मिल गए। क्या क्या मिल गए, एक तो अल अस्का जो मस्जिद है वहां पे रायता फैल गया। दूसरा मैंने क्या बताया कि आपकी जो यहाँ पर दमस्कस गेट था, यहाँ पर क्या काफी ज्यादा क्राउड हो रहा था, तो उसकी वजह से क्या बैरिकेड लगाए गए थे, तो उसकी वजह से दिक्कत आ गई। तीसरा रीजन मैंने क्या बताया, तीसरा रीजन था कि कुछ अफवाहें उड़ गई कि भैया ये जो इस एरिया का नाम वैसे है वो नाम है शेख जरा, शेख जरा एरिया में क्या कुछ कॉन्फ्लिक्ट हो गए फिलिस्तीन और ज्यूज के बीच में, उसकी वजह से क्या रायता फैल गया। तो ये सारे रीजन की वजह से क्या है Hamas ने चेतावनी दी कि भैया Israel आप ये गलत कर रहे हो, हम आप पर अटैक करेंगे, और उसने अटैक कर दिया Israel पे, और फिर Israel ने काउंटर में सारा रायता वो यहाँ पर आपको अभी रिसेंटली न्यूज में मिल ही रहा होगा।
तो अभी करंटली गाइस ये सारा सिनेरियो यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। अब आपको मैंने जेरूसलम सिटी के बारे में कुछ चीज़ें बता दी हैं, ये आपको याद हो रखनी है। क्या क्या बताया मैंने, मैंने आपको कहा एक तो 1948 में याद रखना Israel के पास क्या था, जेरूसलम सिटी का वेस्ट पार्ट था, और 1967 के बाद में क्या किया उसने, ईस्ट जेरूसलम वाला जो पार्ट था वो भी क्या उसने कब्जे में ले लिया, यानी एट प्रेजेंट में सारी की सारी जेरूसलम सिटी के ऊपर Israel का एरिया यहाँ पे कब्जा है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब भैया और बात क्या है, और गाइस देखो ये ये जो आपकी ओल्ड सिटी है ना, वहां पर एक पहाड़ी वाला एरिया है, और गाइस यहाँ पर तीनों धर्मों के धार्मिक स्थल हैं। एक तो आपको बात करें ये है वेस्टर्न वॉल। गाइस ये वेस्टर्न वॉल क्या है, ये बेसिकली जो ज्यूज कम्युनिटी है उनका धार्मिक स्थल है, यानी कि एक दीवार किसी बनी हुई है, ये देखो दिख रहा होगा आपको, ये ये क्या है वेस्टर्न वॉल, ज्यूज कम्युनिटी का धार्मिक स्थल, उनका मंदिर है यहाँ पर, ठीक है, तो ये उनके लिए इंपॉर्टेंट होगी। यहाँ पे Al-Aqsa मस्जिद है, ये होगी आपको, और साथ में क्या आपका डोम ऑफ द रॉक है, ये यहाँ पर बना हुआ है। तो ये तीनों चीजें हैं, तीनों धर्मों के धार्मिक स्थल हैं, और इसकी वजह से क्या है यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट रहता है। अब गाइस एक चीज आपको याद रखनी है, ये जो आपका है कहाँ पर, ये जो तीनों मस्जिद है ना, सॉरी तीनों जो, एक तो ये वॉल होगी वेस्टर्न वॉल जो कि ज्यूज कम्युनिटी का धार्मिक स्थल है, Al-Aqsa मस्जिद है ये क्या है आपका मुस्लिम्स का हो गया, और यहाँ पे डोम ऑफ द रॉक है ये बाकी के लिए होगी। अब दिक्कत क्या है गाइस, ये जो तीनों एरिया ना, ये जो सारा एरिया है ये बेसिकली आपको बताऊं तो जॉर्डन के अंदर आता है, याद रखना, यानी यहाँ पर है किसके अंदर, ये वैसे आता है ईस्ट बैंक के अंदर, यानी इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है ईस्ट बैंक के अंदर, East Jerusalem sorry East Jerusalem के अंदर इसकी लोकेशन है, लेकिन ये इसको गवर्न किया जाता है आपका किसके द्वारा, जॉर्डन के द्वारा, ठीक है। जैसे कि देखो आपने India में एक वक्फ बोर्ड सुना होगा इस्लाम के अंदर, उसी तरीके से क्या वहां पर एक वक्फ बोर्ड जैसी संस्था बनाई गई है, और वो बेसिकली इसको मैनेज है, रेगुलेटर है, वो करनी थी, यानी जॉर्डन के अंदर है वैसे देखा जाए तो ये, ठीक है। ये आपको तीन चीजें याद रख लेनी है। आई थिंक गाइस इतनी सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अभी देखो रिसेंटली जो इश्यूज था वो भी मैंने आपको बता दिया कि क्या क्या यहाँ पर सारे राम कहानी जो भी इश्यूज हैं वो चल रहे हैं, ठीक है। लड़ाई कैसे स्टार्ट हुई आपको बता दिया कि ईस्ट जेरूसलम है वो बेसिकली पैलेस्टीन चाहता है अपनी पॉकेट में, लेकिन Israel कभी नहीं चाहता कि ईस्ट जेरूसलम उसके पास रहा जा सके। ये देखो 1967 की वॉर में मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है कि Israel ने क्या किया था, ईस्ट जेरूसलम, वेस्ट जेरूसलम, इसके साथ में और हम बात करें तो सीरिया का जो गोलान हाइट्स वाला हिस्सा है और जो इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला है, ये अपने कब्जे में ले लिया था। और बाद में क्या है धीरे धीरे आपस में एग्रीमेंट वगैरह कुछ कुछ होते हैं जो मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। लेकिन वेस्ट बैंक का सारा का सारा कब्जा गैस देखा जाए तो यहाँ पर है। अभी देखो करंट सिनेरियो हम बात करें तो जो आपकी कंट्री बनी है ये देखो कुछ ऐसी है, यानी स्टार्टिंग में क्या था आपका ये सारा सारा फिलिस्तीन देश हुआ करता था 1917 के टाइम पर, लेकिन बाद में धीरे धीरे क्या है ज्यूज कम्युनिटी इस एरिया में आके रहने लग गई थी। और गाइस एक चीज मैंने आपको बताई थी कि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनके द्वारा ज्यूज कम्युनिटी या ज्यूज जो देश है Israel है, इसको क्या फुल सपोर्ट है। जिसे मैंने आपको बताया भी था एक बार पहले कि गाइज अमेरिका की इकोनॉमी में क्या है ज्यूज कम्युनिटी का बहुत बड़ा योगदान है वेस्टर्न कंट्रीज का, इसलिए क्या है वो हमेशा इसको सपोर्ट करते रहते हैं। और गाइज इसीलिए Israel के ऊपर क्या है अमेरिका का हाथ आप काइंड ऑफ बोल सकते हो, इसलिए कोई दिक्कत इसको हमेशा रहती नहीं है, नहीं क्या है कभी इस एरिया में अपना प्रभाव जमा के रखता है। अब देखो जो सारी बैकग्राउंड्स मैंने आपको बता दी हैं ये आपको अच्छे से याद रख लेना कि कौन सा कहाँ पर है।
ठीक है, यानी स्टार्टिंग में यहाँ पर शुरू कहाँ से होती है आपकी, इजिप्ट से कहानी स्टार्ट हो रही है, ब्रिटेन से स्टार्ट हो रही है, वो सारे फैक्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। अब गाइज एट प्रेजेंट की आज बताऊँ, जैसे आज की जो हाल है, यानी आज है सोलह मई, संडे की बात बताऊँ तो अभी रिसेंटली सिनेरियो है कि यहाँ पर क्राइसिस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, हालत क्या है काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी है। खराब क्यों हो चुकी है गाइज? क्योंकि Israel के अंदर भी क्या थोड़े बहुत कॉन्फ्लिक्ट होने लग गए, सिविल वॉर स्टार्ट हो गया। कैसे, थोड़ा देखते हैं Israel में सिविल वॉर कैसे स्टार्ट हो गया। देखिए ये जो आपका Israel दिख रहा है ना आपको यहाँ पर, थोड़ा साफ करते हैं इसको, ये जो आपको Israel दिख रहा है ना गाइस, इसमें कुछ कुछ एरिया में ऐसी बात नहीं है, यहाँ पर फिलिस्तीनी लोग भी रहते हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, Israel का जो सारा पार्ट है ना, ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ ज्यूज कम्युनिटी रहती है, नहीं नहीं, इसके कुछ कुछ एरिया में क्या है आपकी फिलिस्तीनी लोग भी रहते हैं, यानी अरब कंट्री के लोग रहते हैं। तो उन्होंने क्या आपस में दंगे शुरू कर दिए, यानी अंदर ही देश के अंदर ही क्या आपका यहूदी या जूज और वर्सेस क्या है आपकी फिलिस्तीन का इशू होना शुरू हो गया है। तो वो क्या एक तरह से सिविल वॉर की सिचुएशन हो गई है, तो वो क्या कहीं ना कहीं खतरनाक है। और दूसरी बात क्या है, Israel का खुद का वॉर किसके साथ चल रहा है, Gaza स्ट्रिप में जो Hamas ग्रुप है उसके साथ। और गाइस अभी रिसेंटली जो Gaza स्ट्रिप के अंदर Hamas जो ग्रुप चलता है, मिलिटेंट ग्रुप, इसके काफ़ी सारे एरिया को Israel ने डिस्ट्रॉय भी कर दिया है। और जो अल जजीरा जो न्यूज़ चैनल है वहाँ का, जो कि अरब कंट्रीज का, उसको भी काफ़ी नुकसान उसने पहुँचा है, क्योंकि वो काफ़ी खिलाफ काम है वो करता है। तो ये चीज़ आपको याद है वो रखने की करंट सिनेरियो कहाँ पर क्या चला है। तो सारी की सारी जो जड़ है फसाद की वो है आपकी जेरूसलम सिटी, क्योंकि जेरूसलम सिटी को मैंने बताया कि दो पार्ट हैं, एक पार्ट वो चाहता है, एक पार्ट वो है, और ऐसे सारी लड़ाई इनकी चल रही है। और जबकि जेरूसलम वैसे क्या एक इंटरनेशनल सिटी है, यानी उस पर क्या सारी कंट्रीज के रूल चलने, सारी कंट्री का मतलब यूएन है वो इसको रेगुलेट करता है। तो गाइस अभी ये रिसेंटली सारे हाल है। ट्विन क्राइसिस मैंने बता दिया कि एक तो क्या है Israel है वो देश के अंदर ही सिचुएशन खराब हो गई है, वहां पर सिविल वॉर चल गया है। दूसरा क्या है आपका Hamas के साथ उसकी लड़ाई है वो चल रही है, लेकिन अभी तक ये है Israel अपना सारा काम संभाल रहा है। अब गाइज एक चीज और है न्यूज में, वो आपको बताता हूँ। अब बात यह है कि Israel एक वर्ड और आता है न्यूज में, वो आता है आपका iron dome air defence system. ये iron dome air defence system क्या है? देखो Israel के ऊपर बार बार कहीं Hamas ग्रुप्स आतंकी अटैक है वो करा था, तो 2011 के अंदर क्या है Israel ने अपना एक एयर डिफेंस सिस्टम बनाया कि भाई Israel पर अगर कोई भी अटैक करे तो क्या हवा के अंदर इसको काउंटर कर दिया जाए। तो ये बेसिकली गाइज एक आपका एयर डिफेंस सिस्टम है। इसमें तीन चीजें हैं। पहली चीज तो गाइज है आपकी यहाँ पर वो है राडार, यानी एक राडार है जो कि जो ही दुश्मन देश की कोई भी मतलब वेपन Israel के अंदर आने की कोशिश करता है तो उसको डिटेक्ट करके उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन है वो क्या होता है एक मेन सीपीयू टाइप का एक प्रोग्राम है, आप इसे बोल सकते हो कंट्रोल सेंटर है, उसको अपडेट करता है कि भैया इस धर से एक रॉकेट आ रहा है, यहाँ पर गिरने वाला है, उसकी ये स्पीड है वगैरह वगैरह सारी। अब जो कंट्रोल सेंटर है वो क्या करता है, प्रोसेस करता है और उसके बाद में वो अपडेट देता है तीसरे पार्ट को, वो है आपका गाइस यहाँ पे लॉन्चर।
लॉन्चर का काम क्या है? रॉकेट लॉन्च करना। तो लॉन्चर वहां से रॉकेट लॉन्च करता है और फिर जो भी दुश्मन का रॉकेट है उसको क्या है तहस नहस कर देता है। बेसिकली ये आपका ईरान का sorry iron dome air defence system है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर एक बात और आती है कि भैया हमास को ये सारी फंडिंग वगैरह कहाँ से आ रही है, हमास के पास इतने वेपन्स वगैरह कहाँ से आ रहे हैं जो कि Israel पे वो लगातार लगभग दो ढाई हज़ार के आसपास के रॉकेट दाग चुके हैं। देखिए गाइस जो अरब कंट्रीज हैं ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या है हमास को फंडिंग करती हैं। क्यों? क्योंकि अरब कंट्रीज क्या है मुस्लिम बहुल कंट्रीज हैं और Israel क्या है जूज कंट्रीज हैं। इसलिए अरब कंट्रीज कोई भी नहीं चाहती कि यहाँ पर Israel नाम का देश बने और Israel भी नहीं चाहता कि यहाँ पर कोई ऐसी देश पावरफुल बन जाए जो कि उसके लिए अस्तित्व के लिए खतरा हो। और गाइस इसीलिए कहता हूँ तो कहीं ना कहीं जब ईरान जो वेपन बना रहा था न्यूक्लियर तो वो Israel के लिए भी खतरा था। Israel ये चाहता है कि भैया यहाँ पर या जो हम मिडिल ईस्ट है इसमें कोई भी कंट्री के पास वेपन नहीं आना चाहिए न्यूक्लियर वेपन, अदरवाइज वो क्या है Israel को नुकसान पहुंचा सकता है। तो Israel क्या है इस एरिया में एक मामला क्या है एडजस्ट रखना चाहता है, ठीक है। तो ये इसलिए क्या है Israel सारा तामझाम मैनेज करके रखता है कि यहाँ पे कोई दादागिरी नहीं करे और मैं शांति से रह सकूँ और मेरा देश है वो बना रहे। तो बस करंट सिनेरियो यहाँ पर ये चल रहा है। जैसे आज की एक न्यूज़ अभी ये भी आई थी कि जो यूएसए है उसने अभी अपने जो कुछ प्लेन है, ठीक है, यूएसए ने अपने कुछ फाइटर प्लेन है एफ एटीन वगैरह ये अभी सऊदी अरब में पुट कर दिए हैं ताकि अगर सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब हो तब मामले को कंट्रोल किया जा सके, ठीक है। लेकिन गाइस अभी देखो कोई सी भी कंट्री झुकने को तैयार नहीं। हाँ, जो हमास आतंकी संगठन है वो इस चीज़ पे थोड़ा एग्री कर रहा है कि भैया हम सीज फायर के लिए रेडी हैं, यानी हम क्या बातचीत करने के लिए रेडी हैं, हम लड़ाई को रोकने के लिए तैयार हैं। लेकिन Israel का ये कहना है कि भैया हमास है ना ये हमें बहुत नुकसान पहुंचा रहा है, तो इस बार तो हम हमास का सारा सफाया करके ही छोड़ेंगे, ठीक है। तो ये गाइस सारा सिनेरियो यहाँ पर चल रहा है। अब देखो गाइस जो आपका थोड़ा दिखाता हूँ एक सेकेंड, ये जो <clears throat> Gaza पट्टी है ना गाइस, इसके चारों तरफ Israel ने बाउंड्री लगा रखी है, नहीं Gaza पट्टी को चारों तरफ से Israel ने कवर कर रखा है एकदम पूरे तरीके से, ठीक है। और गाइस जो Gaza पट्टी है ना काफी डेंस पॉपुलेशन वाला एरिया है, देखो आपको दिख रहा होगा काफी सारी बिल्डिंग्स है, नहीं यहाँ पर बहुत बड़ी आबादी रहती है। गाइस जो छोटा सा एरिया है और यहाँ पर लगभग बीस लाख के आसपास पॉपुलेशन रहती है, ठीक है, Gaza स्ट्रिप में। तो यहाँ पे काफी बड़ा खतरा क्या है भाई, सिविलियंस के जाने जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कोई भी बम गिरेगा तो आम जनता भी तो मरेगी ना। तो ये सारी सबसे बड़ी सिचुएशन यहाँ पर आ रही है। तो Gaza स्ट्रिप में क्या है काफी ज्यादा पॉपुलेशन यहाँ पे रह रही है, बहुत ही ज्यादा, और इसको Israel इजिप्ट सॉरी Israel ने क्या पूरा कवर अप कर रखा है ताकि इसको कोई दिक्कत यहाँ पर ना आए, ठीक है। और ये देखो भाई जो सारा टाइमलाइन आपको मैंने यहाँ पर बता रखा है कि नाइनटीन कब वगैरह कब क्या हुआ था, तो जो सारी कहानी है वो सारी मैंने अच्छे से समझा दी है। अब अगर कोई यहाँ पर और भी कोई आपको डाउट हो, कुछ भी क्वेश्चंस वगैरह हो, तो गाइज आप लोग मुझे टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, कहीं पे भी इन एरियाज में कहीं भी कॉन्टेक्ट है वो कर सकते हो। तो गाइज आई होप कि आपको जो सारे इश्यूज थे वो समझ में आ गए कि भैया सारी कहानी क्या चल रही है। अगर फिर भी कुछ इश्यू हो तो आप लोग मोस्ट वेलकम कभी भी पूछ सकते हो, ठीक है। तो गाइज फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you.